विवान जब विना के कमरे से अपने कमरे में आया तो विवान अपनी आई ब्राउज एक दूसरे में जोते हुए रूहानी के पास गया और उसके हाथ से फ़ोन छीनते हुए बोला, ये सब क्या है? रूहानी इधर उधर देखते हुए बोली, क्या क्या है, कुछ भी तो नहीं है। रूहानी की बातों पर विवान को थोड़ी हंसी आ गई, लेकिन वो अपनी हंसी को कंट्रोल करते हुए बोला, लेट जाओ। रूहानी मुंह बनाते हुए बोली, बिल्कुल नहीं। अब विवान ज़्यादा कुछ नहीं बोला और वॉशरूम में शावर लेने चला गया। विवान आज दिन भर बहुत ज़्यादा थक गया था, वही उसे ऐसे एक झटके में बिना कुछ बोले जाता देख रूहानी फिर से मुंह बनाते हुए बोली, हम हम बड़ा आए, लेट जाओ, खुद तो हमसे टकराने की हिम्मत नहीं है। ऐसे ही रूहानी ढेरों अपने आप में ही बडबडाने लगी और वही बेड पे लेट गई। कुछ ही देर में वहाँ रूहानी और विवान का डिनर आ गया। डिनर देख रूहानी के मुंह में जैसे मानो पानी आने लगा, उसे बहुत जोरों की भूख लगी थी। रूहानी को भूख तो लगी थी पर उसे अपने खुद के हाथों से खाना खाने का बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था, लेकिन वो अभी विवान से झूठी है सही पर थोड़ा गुस्सा थी। हम खुद से नहीं खाएंगे खाना, पर अभी तो हम मिस्टर माफिया से गुस्सा है तो उसे भी कैसे खिलाने को बोले। इतना बोल रूहानी थोड़ा उदास हो गई, लेकिन फिर वो अपना हाथ बेड पे पटकते हुए बोली, गुस्सा जाए भाड़ में, हम तो बोलेंगे खिलाने को। इतना बोल रूहानी जोर से विवान पर अपना पूरा हक जताते हुए चिल्लाए, ओ मिस्टर माफिया, इधर आओ और हमें खाना खिलाओ। रूहानी की आवाज़ सुन विवान जो फ्रेश होकर डायरेक्ट अपने रूम से ही अटैच्ड स्टडी रूम में चला गया था, वो रूम में वापस आते हुए थोड़ा ठंडे स्वर में बोला, क्या हुआ है, ऐसे क्यों चीख रही हो जैसे तुम्हारे खून में कल रात जहर नहीं ग्लूकोज मिलाया गया हो। विवान की बात रूहानी अपना मुंह लटकाए वापस से लेट गई। उसे उदास होता देख विवान उसके पास गया और फिर उसे उठाकर अपनी गोद में बैठा लेता है। विवान की ऐसी हरकत से रूहानी थोड़ा शॉक्ड हो गई। वही विवान जो अब रूहानी को अपनी गोद में लिए ही उसे डिनर खिलाने लगा। रूहानी भी शरीफ बच्चे की तरफ विवान की हाथ से डिनर कर रही थी। कुछ देर ऐसे ही विवान सिर्फ रूहानी को डिनर खिला रहा था और खुद खाने का एक बाइट भी नहीं ले रहा था। जब ये बात रूहानी गौर करती है तो वो भी एक झटके में खाने का एक निवाला लेकर विवान के मुंह में डाल देती है। ऐसे ही दोनों डिनर करते हैं। फिर विवान रूहानी को मेडिसिन्स खिलाकर उसे बेड पर लेटा देता है। फिर उसके सर को प्यार से सहलाते हुए बोला, तुम सो जाओ, मुझे कुछ काम है, मैं आधे घंटे में आता हूँ, और हाँ, जब मैं वापस कमरे में आऊँ तो मुझे तुम सोती हुई दिखनी चाहिए, समझी। रूहानी भी अपना सर हाँ में हिला देती है और अपनी आंखें बंद कर लेती है। भले ही रूहानी विवान के कहने पर सोने की कोशिश कर रही थी, लेकिन शायद उसे विवान के बिना नींद नहीं आने वाली थी। वही विवान रूहानी की बंद आंखें और मासूम सा चेहरा देख मुस्कराते हुए अपने रूम से विना के रूम में चला गया। विवान जानता था कि विना ने डिनर नहीं किया होगा और शायद उससे आराधना जी बात भी नहीं कर रही होगी, क्योंकि वो विना से हद से ज़्यादा गुस्सा थी।
विवान जब रूम में आया तो देखता है कि विना जो खिड़की के पास खड़ी बस उदास मन से चांद को देखे जा रही है। विवान विना के पास गया और उसके कंधे पर अपने हाथ रखते हुए बोला, विनू बच्चा चलिए डिनर कर लीजिए। विवान की आवाज़ सुन विना तुरंत एक झटके से विवान से लिपट गई और रोने लगी। वो रोते हुए बोली, भाई आप उन लोगों को दुनिया की सबसे दर्दनाक मौत देंगे ना, बोलिए भाई। विवान का भी दिल अंदर से जल रहा था, वो भी अपने गुस्से को काबू करते हुए बोला, दूंगा, ऐसी मौत दूंगा जैसी आज तक किसी ने नहीं पाई होगी। फिर थोड़ा रुककर बोला, लेकिन अभी डिनर कर लो। तभी विना के कमरे में विना का डिनर भी आ गया। विवान विना को बड़े ही प्यार से डिनर करा रहा था और बिना भी बिना कुछ कहे शांति से कुछ ही देर में खाना खा लेती है। विना को भी अभी तक रूहानी के साथ हुए जहर वाले हादसे के बारे में नहीं पता है। विवान विना को डिनर कराकर वापस अपने कमरे में जा रहा था कि तभी तन्वी किचन से आती हुई उसे दिखी तो उसे देख विवान कड़क लहजे में बोला, टेरेस पे आओ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। इतना बोल विवान चला गया। वही तन्वी जो विवान के गुस्से को देख थोड़ा घबरा गई, फिर से उसके पसीने निकलने लगे, लेकिन वो खुद को समझाते हुए बोली, नहीं तन्वी, ये वक्त डरने का नहीं है, तुझे जाकर देखना चाहिए विवान तुझसे क्या बात करना चाहता है, वैसे भी विवान को कुछ नहीं है पता चला होगा। इतना बोल तन्वी टेरेस की तरफ चली गई। टेरेस पर पहले से ही विवान मौजूद था। विवान तन्वी को देख नॉर्मल अंदाज में बोला, यहाँ आओ मेरे पास। विवान की बात सुन तन्वी को थोड़ा अजीब तो लगा, पर वो अभी ज़्यादा बिना कुछ सोचे अपने कदम विवान की तरफ बढ़ा देती है। विवान उसे आता देख अपने दोनों हाथ हवा में फैला लेता है। तन्वी विवान के थोड़ा करीब पहुंचती है तो विवान उसे देख मुस्कराते हुए बोला, आओ मेरे गले लग जाओ। विवान की बात पर इस बार तन्वी चौंक गई, क्योंकि आज से पहले विवान ने ऐसी हरकत कभी नहीं की थी। वो हैरानी के साथ विवान को देखने लगी। विवान के चेहरे पर अभी किसी तरह का कोई भी भाव नजर नहीं आ रहा था, लेकिन इधर तन्वी जिसके कदम लखा रहे थे उसके लखाते कदम देख विवान थोड़ा तंज भरे आवाज में बोला, क्या हुआ, तुम्हारे कदम लखा क्यों रहे हैं? यही चाहती थी ना तुम, तो आओ लग जाओ मेरे सीने से, बन जाओ मेरी। तन्वी के पसीने निकल रहे थे जैसे, तो उसके मुंह से अभी एक शब्द भी निकलना बेहद मुश्किल था। उसके जुबान कांप रहे थे, उसका पूरा शरीर जो कांपने के कारण ठंडा पड़ रहा था। तन्वी लखाती हुई बोली, विवान ये तुम क्या कह रहे हो? अब विवान तन्वी की बात पर अपने हाथ नीचे करता है और एक कदम तन्वी की तरफ बढ़कर उसके कंधों को अपने कड़क हाथों से बेहद कसकर पकड़ लेता है, जिससे तन्वी को थोड़ा दर्द हुआ तो वो थोड़ा चीखते हुए बोल पड़ी, अ छोड़ो हमें। अब एक ही पल में विवान का गुस्सा आसमान छूने को हुआ और वो कसकर तन्वी को धक्का दे दिया, जिससे तन्वी सीधे जमीन में जा गिरी, जिससे तन्वी का सर पिल्ला से जा लगा और उसके सर पर हल्की चोट आ गई। फिर वो दर्द के मारे चीखी, मम्मा।
लेकिन अभी शायद उसकी चीख सुनने वाला वहाँ कोई नहीं था। विवान भी काफ़ी गुस्से में था, उसे रह रह कर बस रूहानी के साथ हुई जहर वाली बात याद आ रही थी, जिसे याद करते ही उसके चेहरे पर एक दर्द के साथ साथ अपार गुस्सा उभर आ रहा था। तन्वी बस अपनी चोट के मारे दर्द में कराह रही थी। वही विवान एक झटके में तन्वी की तरफ झुका और गुस्से भरी आवाज़ में बोला, अगर आज के बाद तुमने रूहानी को एक खरोच भी पहुंचाने की कोशिश की तो मैं तुम्हारा वो हसर करूंगा जिसे तुम सोच भी नहीं सकती। इतना बोल विवान तन्वी को वैसे ही छोड़कर वहां से अपनी रूम के लिए चला गया। वही तन्वी जो विवान की बात सुन हैरान थी, उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर विवान को ये बात किसने बताई कि उसने ही रूहानी के साथ ये सब किया था। लेकिन वो बेहद डर भी चुकी थी विवान के अपार गुस्से और रूहानी के लिए पागलपन और उसकी जुनून भरी आशिकी देखकर। इधर विवान कमरे में आया तो देखता है कि रूहानी सोई हुई है। उसे देख वो भी उसके बगल में लेट गया और कुछ सोचने लगा। मुझे रूहानी की सच्चाई सबसे छिपानी होगी कि वो तन्वी की अपनी जुड़वा बहन है और मिस्टर विक्रांत रायचंद की बेटी है। मैं नहीं चाहता कि अब पुरानी बातों की वजह से किसी भी तरह की कोई भी तकलीफ रूहानी पर आए। विवान ऐसे ही ख्यालों में गुम था, तभी उसके पेट पर किसी का हाथ आया। ये देख विवान रूहानी की तरफ पलटा तो पाता है कि रूहानी चिपकू की तरह घिरे घिरे विवान में चिपक कर सोने की कोशिश कर रही है। ये देख विवान को थोड़ी हंसी आ गई। वो समझ चुका था कि रूहानी को उसके बिना नींद नहीं आ रही है, इसलिए वो भी रूहानी को कसकर खुद से चिपका कर अपने सीने से लगाकर बाहों में लेकर सो जाता है। सुबह का वक्त, रूहानी की जब आंख खुली तो वो अपने बगल में विवान को ना पाकर अपने बालों पर हाथ रखते हुए बोली, अब सुबह सुबह ये कहा गया, वैसे एक काम करते हैं, हम मिस्टर माफिया के आने से पहले हम रेडी हो जाते हैं ताकि वो हमें देखकर खुश हो जाए। फिर रूहानी थोड़ा रुककर बोली, हम हम कैसे बताएं मिस्टर माफिया को कि हमें उससे मोहब्बत हो गई है, हम उसके बिना अब एक पल भी नहीं रह सकते। एक मिनट, हम क्यों बोले कि हम उससे प्यार करते हैं, उसने हमसे शादी की, वो हमें बोले बड़े आए। इतना बोल रूहानी बच्चों की तरह मुंह फुलाकर खड़ी हुई और वॉशरूम में शावर लेने चली गई। रूहानी की तबीयत अब बेहतर थी, वही कहीं ना कहीं अब रूहानी को भी विवान से सच्चा प्यार हो गया था। होता भी कैसे ना, विवान उसकी इतनी केयर करता है, उससे अपनी जान से ज़्यादा प्यार करता है, तो भाई प्यार तो होना ही था। ऐसे ही सुबह के नौ बज गए। रूहानी मस्त रेडी होकर बेड पर बैठी थी। विवान अभी तक नहीं आया था और ना ही रूहानी के कमरे में अभी तक कोई आया था। फिर ब्रेकफास्ट का भी पता नहीं है। ये देख रूहानी थोड़ा हैरान हुई, आखिर आज ये मिस्टर माफिया कहाँ गया और विना या तन्वी भी आज रूम में नहीं आई, क्या बात है, हम ही नीचे लिविंग एरिया में जाकर देखते हैं। इतना बोल रूहानी बेड बेड से खड़ी हुई और नीचे लिविंग एरिया में चली आई। लिविंग एरिया में कोई नहीं था सिवाय सर्वेंट्स के। ये देख फिर रूहानी को थोड़ा अजीब लगा तो वो तन्वी के कमरे की तरफ बढ़ी थी। उसने पाया कि तन्वी के रूम का दरवाज़ा बाहर से बंद है। ये देख रूहानी उदास मन में बोली, शायद तन्वी हॉस्पिटल चली गई, लेकिन यहाँ लिविंग एरिया में कोई क्यों नहीं है।
रूहानी सोच ही रही थी तभी तरंग अपने रूम से बाहर आया। तरंग को देख रूहानी एकदम से बोली, तरंग घर के बाकी लोग कहाँ है, कोई दिखाई नहीं दे रहा है। तरंग कुछ बोलता कि उससे पहले विवान वापस आ गया। विवान के घर में घुसते ही विना जो अपने कमरे में थी वो भागकर विवान के पास आई और लिविंग एरिया के लेड में न्यूज़ चैनल ओपन कर फटाक से विवान के गले लग गई और न्यूज़ चैनल की तरफ इशारा करते हुए रोते हुए बोली, ये आपने किया है ना भाई, thank you so much भाई। विवान जो विना के आंसू को पोंछते हुए मुस्कराते हुए बोला, तुमने मुझसे कुछ कहा और मैं ना करूँ ऐसा हो नहीं सकता, तुम्हारे यही आंसू मेरे लिए सबसे कीमती है, इसलिए अब पुरानी बातों को भूलकर एक नई जिंदगी की शुरुआत करो। फिर विवान विना विवान को अपने गले से लगाते हुए बोला, मेरा सबसे प्यारा बच्चा। वही रूहानी जो ये सब देखकर हैरान हो रही थी, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि विवान और विना किस बारे में बात कर रहे हैं। Audio by Sakil J X zero seven. Veena Vivaan के गले लगकर बेहद रो रही थी। वही विवान विना को ऐसे रोता देख विना के आंसू को पोंछते हुए मुस्कराते हुए बोला, तुमने मुझसे कुछ कहा और मैं ना करूँ ऐसा हो नहीं सकता, तुम्हारे यही आंसू मेरे लिए सबसे कीमती है, इसलिए अब पुरानी बातों को भूलकर एक नई जिंदगी की शुरुआत करो। फिर विवान विना विवान को अपने गले से लगाते हुए बोला, मेरा सबसे प्यारा बच्चा। वही रूहानी जो ये सब देखकर हैरान हो रही थी, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि विवान और विना किस बारे में बात कर रहे हैं, वो कुछ भी समझ नहीं पा रही थी, इसलिए वो थोड़ा हिचकिचाते हुए बोली, हुआ क्या है, कोई हमें कुछ बताएगा? रूहानी की आवाज़ सुन विना विवान से अलग हो गई और अपना सर झुकाकर रोने लगी। वही रूहानी जो विना को ऐसे देख उसे अपने गले से लगा लेता है, जो भी कुछ बिना के साथ हुआ हो वो ये सब देख नहीं पा रही थी, उससे विना की हालत देखी नहीं जा रही थी। वही विवान और तरंग का भी कुछ यही हाल था, इसलिए वो दोनों अपने अपने कमरे में चले गए। वही विना जो रूहानी के गले लगे एक एक बात रोते हुए उसे बताने लगी। विना की बात सुन रूहानी की आंखों में भी आंसू थे। विना सारी बात बताकर अचानक से चुप हो गई। वही रूहानी जो अभी जानती थी कि विना को सहारे की जरूरत है, इसलिए वो विना को बहलाने के लहजे में बोली, विना देखो जो कुछ भी हुआ वो हुआ, अब तुम्हें खुद को और भी स्ट्रोंग बनाना होगा और देखो विवान ने उन सभी लड़कों को भी जिंदा नहीं छोड़ा। विना उन लड़कों का जिक्र रूहानी के मुंह से सुनते ही उसका पारा हाई हो चला। उसका गुस्सा सातवें आसमान में था। वो गुस्से भरी तेज तरार आवाज में बोली, भाभी आप उनका नाम अपनी जुबान पर लेकर अपनी ही जुबान गंदी कर रहे हैं, वो इंसान नहीं थे और भाई ने बहुत अच्छा किया है। इतना बोल विना अपने रूम में रोते हुए चली गई। वही रूहानी जो हजारों सवाल के जवाब लेने अपने कमरे में उदास सी चली गई। रूहानी जब रूम में गई तो उसका फ़ोन बज उठा। वो कॉल पिक करती है। वो कॉल अननोन नो में था। कॉल की दूसरी तरफ से आवाज़ आई, रूहानी बेटा हम तुम्हारे चाचा जी बोल रहे हैं बनारस से।
चाचा जी वर्ड सुनते ही रूहानी एक बार फिर चौंक उठी, क्योंकि कामया जी आज से पहले सिर्फ उससे यही कहा था कि उसका कोई चाचा या कोई भी नहीं है। रूहानी के मुंह से तो जैसे आवाज़ ही नहीं निकले, लेकिन वो अचानक से जोर से बोल पड़ी, चाचा जी बनारस से। रूहानी के ये शब्द विवान के कान तक भी चली गई। विवान भी वही सोफे पर फ्रेश होकर बैठा लैपटॉप में काम कर रहा था। विवान तुरंत खड़ा हुआ और रूहानी के हाथ से फ़ोन ले लिया और कॉल कट कर दिया। ये देख रूहानी को थोड़ा गुस्सा आया और वो बोल पड़ी, तुमने हमारा फ़ोन क्यों लिया? हमारा फ़ोन अभी वापस करो। विवान थोड़ा तकती भक्ति आवाज़ में बोला, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे होते हुए किसी से भी बात करो। रूहानी अपनी दोनों आईब्रोज जोते हुए बोली, पर वो क्यों? विवान अभी फ़ोन कॉल से रूहानी का ध्यान हटाना चाहता था, इसलिए वो रूहानी को कसकर एक झटके में कमर से पकड़कर अपने में चिपका लेता है और फिर हल्के से रूहानी के कान के पास जाकर घिरे मगर मदहोशी से बोला, you are mine darling. Vivaan इतना बोल धीरे से रूहानी को अपनी गोद में उठा लेता है। वही रूहानी जो विवान की ऐसी हरकत से बिल्कुल हैरान थी, लेकिन वो कुछ बोल भी नहीं रही थी। उसे शायद यू विवान की बाहों में सुकून सा मिल रहा था। रूहानी का अब सच में फ़ोन कॉल से ध्यान पूरी तरह से हट चुका था। विवान धीरे से रूहानी को अपनी गोद में लेकर सोफे पर बैठ गया और प्यार से रूहानी के चेहरे और बाल को सहलाने लगा। रूहानी ने अपनी दोनों आंखें बंद कर रखा हुआ था, लेकिन अचानक से रूहानी को विना की याद आई और वो एक झटके से विवान का हाथ झटक खड़ी हो गई और अचानक से बोल पड़ी, विना के बारे में तुमने मुझे कल क्यों नहीं बताया? विवान जो पूरी तरह मदहोशी में था वो भी होश में आया और खड़े होकर रूहानी के चेहरे को सहलाते हुए बोला, बच्चा, मैं नहीं चाहता था तुम कोई टेंशन लो। रूहानी समझती थी कि विवान उसकी कितनी फिक्र करता है और कल रात में तो रूहानी की तबीयत भी बहुत गंभीर थी, इसलिए वो गुस्सा नहीं होती है, पर विवान के सामने थोड़ा गुस्सा जताते हुए अपना मुंह फेरते हुए बोली, मिस्टर माफिया कहे कि हमें तुमसे बात ही नहीं करनी चाहिए। विवान रूहानी की बुदबुदाहट सुन चुका था, इसलिए वो सोफे पर राजा की तरह बैठा और डेविल स्माइल के साथ बोला, अच्छा तो जब तुमने मेरा नाम मिस्टर माफिया रख दिया है तो आज से मैं तुम्हारा नाम खूंखार चुड़ैल रखता हूँ, क्योंकि हर वक्त तो तुम मेरा खून पीने को तैयार रहती हो। रूहानी जो रूम से बाहर जा रही थी वो पीछे मुड़ी और विवान के पास जल्दी आई और सच में खूंखार चुड़ैल की तरह अपने दांत बाहर निकालते हुए चिल्लाकर बोली, क्या कहा खूंखार चुड़ैल और हम? तब तो तुम मिस्टर माफिया नहीं आ। इतना बोल रूहानी सोच में पड़ गई कि वो विवान का क्या नाम रखे। वही विवान जो उसे देख हंसते हुए बोला, छोड़ दो, तुमसे नहीं होने वाला, तुमसे सिर्फ मेरा खून चूसना हो पाएगा।
इस बार रूहानी कुछ नहीं बोली और वह डायरेक्ट कमरे से बाहर आ गई और जाकर बालकनी में खड़ी हो गई। रूहानी ने अभी तक ब्रेकफास्ट नहीं किया था, उसे बहुत जोरों की भूख लग रही थी, इसलिए वह अपने पेट पर हाथ रखते हुए बोली, इतनी भूख लगी है हम पर आज हम भी खाना नहीं खाएंगे, हमें इस मिस्टर माफिया ने परेशान किया है न, आज हम परेशान करेंगे बड़े आए। इतना बोल रहा नहीं मैं बालकनी में लगे झूले पर बैठ गई। इधर कमरे में विवान जो रूहानी की हरकत पर हंस रहा था, तभी उससे रूहानी के फ़ोन पर आई उस कॉल पर ध्यान गया। विवान देखता है कि रूहानी का फ़ोन अभी बेड पर ही पड़ा है। ये देख विवान जल्दी से रूहानी के फ़ोन को लेता है और उसमें से उसी नंबर को अपने फ़ोन में डायल करता है जिस नंबर से उस वक्त कॉल आया होता है। विवान नंबर लेकर अपने स्टडी रूम में चला गया। स्टडी रूम में जाकर वह उसी नंबर पर कॉल करता है। को कॉल करती आवाज़ आती है, हेलो कौन? उस आवाज़ को सुन विवान एकदम ठंडे स्वर में बोल पड़ता है, तुम कौन बोल रहे हो? मैं द माफिया किंग और इस वर्ल्ड का बेताज बादशाह विवान ओबरॉय। विवान ने शशिकांत जी के पास कॉल लगाया था क्योंकि उस वक्त रूहानी के फ़ोन पर शशिकांत जी का ही कॉल आया था। विवान शशिकांत जी को अपने माफिया किंग होने के बारे में इसलिए बता रहा था क्योंकि वह चाहता था कि वह उससे डरे और डरकर सारी बातें सच सच बता दे, और हुआ भी कुछ ऐसा ही। वही शशिकांत जी विवान की ऐसी बात सुन थोड़ा हड़क उठे और डर भी उठे। वह थोड़ा डरते हुए बोले, तुम तुमने हमें कॉल क्यों किया? उनकी बात सुनी विवान गुस्से में बोला, तुम कौन बोल रहे हो पहले मुझे ये बताओ। उसके बाद विवान शशिकांत जी से कुछ ऐसा कहता है जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता। शशिकांत जी भी विवान की बात सुन हैरान है और शशिकांत जी ने भी विवान को अपना परिचय दिया। उसके बाद विवान शक्ति से उनसे बोला, जब तक मैं ना कहूँ तब तक आप रूहानी को कॉल बिल्कुल नहीं कर सकते हैं और ना ही आप उसे कामया जी के बारे में कुछ बता सकते हैं। Do you understand? इतना बोल विवान कॉल कट कर देता है। कॉल कट करने के बाद विवान हैरानी के साथ बोला, इसका मतलब कामयाजी जिंदा है और विक्रांत रायचंद और उसकी फैमिली मेरे डैड मॉम की मौत के पीछे निधि ओबरॉय का हाथ है। मुझे इसे जल्द ही सब पता करना होगा इससे पहले कि रूहानी को सब कुछ पता चल जाए। इतना बोल विवान बेहद गुस्से में हो गया, फिर थोड़ा परेशान भी हो गया। तभी उसे रूहानी का ख्याल आया तो वो अपने गुस्से और परेशानी को पीछे छोड़ते हुए वापस से रूम में आ जाता है। रूम में देखता है कि रूहानी अभी भी नहीं आई। ये देखकर वो खुद बालकोनी में चला गया। रूहानी अभी भी झूले में ही बैठी थी, वह भी अपना पेट पकड़कर। विवान को शायद ये बात पता नहीं थी कि रूहानी ने अभी तक नाश्ता नहीं किया है। विवान धीरे धीरे से रूहानी के पास गया और उसके बगल में झूले पर ही बैठ गया। विवान के बगल में बैठते ही रूहानी उठकर वहां से जाने लगी। उसे जाता देख विवान एक झटके में उसके हाथ को पकड़ उसे अपनी गोद में बैठा लेते हैं। उसकी इस हरकत पर रूहानी चिढ़ते हुए बोलती हैं, हमें छोड़ो, हमें अभी सोना है। रूहानी के मुंह से सोने की बात सुने विवान के चेहरे पर हंसी तैर गई। वह हंसते हुए बोला, वाह खूंखार चुड़ैल के अभी सोने का वक्त है। मैं तो सोच रहा था क्यों न आज खूंखार चुड़ैल को कहीं बाहर घुमा लाऊं या अपने ऑफिस ही ले जाऊं।
विवान की बात पर रूहानी का गुस्सा और सातवें आसमान पर चढ़ गया, लेकिन वो कुछ नहीं कहती, बस अपना मुंह बनाए वहां से जाने लगती है और बोली, घर में तो नाश्ता का पता नहीं और पड़ा मुझे घुमाने चले। ये सारी बातें रूहानी अपने मन में बोल रही थी, लेकिन विवान के कान तक यह आवाज़ पहुंच गई, जैसे मानो रूहानी और विवान का दिल से दिल का रिश्ता है। दिल की आवाज़ दिल तक सुनाई दी और वैसे भी उनका तो दिल से दिल का रिश्ता था ही, भले ही एक दूसरे से इजहार नहीं करते थे पर प्यार तो दोनों ही एक दूसरे से बेइंतहा करते थे। जैसे ही विवान को एहसास हुआ कि रूहानी ने ब्रेकफास्ट नहीं किया है तो वह जल्दी से खड़ा हुआ और रूहानी के पास जाकर के मैंने बोला था ना तुमसे टाइम पर ब्रेकफास्ट किया करो, तो तुमने ब्रेकफास्ट अब तक क्यों नहीं किया, तुम्हें अपनी तबीयत का ज़रा भी ख्याल नहीं। विवान की बात पर रूहानी भी गुस्से में तड़पती आवाज़ में बोली, मुझे तो अपनी तबीयत का बहुत ख्याल है, पर शायद मेरी तबीयत का ख्याल किसी और को नहीं। इतना बोल वह गुस्से में रूम में चली गई। वही विवान जो बेहद गुस्से में था, उसे यह बात तो कतई बर्दाश्त नहीं थी कि रूहानी ने नाश्ता नहीं किया या फिर खाना नहीं खाया। अब वह सारे सर्वेंट का अच्छे से खबर लेने वाला था और हुआ भी वही। गुस्से में लिविंग एरिया में गया और एक बजा बजाकर सारे सर्वेंट्स को लिविंग एरिया में इकट्ठा कर दिया। सभी वहां आए। आराधना जी भी बजा की आवाज़ सुन लिविंग एरिया में आई। आराधना जी के साथ साथ सलोनी जी, नियति, तरंग भी वहां आए। सभी लाइन से खड़े थे, बस रूहानी और बिना तन्वी को छोड़कर। विवाह किसी राजा की तरह वहां सोफे पर बैठा और हर एक सर्वेंट से उसकी क्लास में ना शुरू कर दिया। विवान गुस्से में सबकी तरह अपनी उंगली घुमाते हुए बोला, अभी तक आप सबने रूहानी को ब्रेकफास्ट क्यों नहीं कराया? विवान की बात सुन सभी सर्वेंट का सर डर के मारे नीचे झुक गया। तो वही सलोनी जी जो आराधा जी के कान भरते हुए बोली, देख लिया भाभी, मैं कहती थी ना विवान पूरी तरह अपनी बीवी पर ढल चुका है। देखिए अभी हमारे घर में इतना बड़ा कांड हुआ है, क्या जब महारानी खुद से ब्रेकफास्ट भी नहीं ले सकती? मेरी नियति होती तो ऐसा कभी नहीं करती, वह हमारे घर के हालातों को समझते हैं। सलोनी जी की बात पर आराधना जी एक नज़र उनकी तरफ देखती है। आराधना जी का दिल तो अभी ऐसे ही जला हुआ था और सलोनी जी अपनी बातों से उन्हें और तंग कर रही थी। आराधना जी फिर विवान की तरफ देखती है, जहां विवान बेहद गुस्से में था। वही विवान ने भी रूहानी के खिलाफ सलोनी जी की बातें बेहद अच्छी तरीके से सुनी थी। वो गुस्से में खड़ा हुआ और बुआ जी की तरफ अपने कदम बढ़ाते हुए बोला, आपको कोई ज़रूरत नहीं मेरी जाना के बारे में कुछ बोलने की, वह मेरी है और मैं उसका ख्याल अच्छे से रख सकता हूँ।